हाई चल्टरन तोड़े आल शो यू अमाजिक ट्रिक आप मैठ आज मैं आपको मैठ की एक मैजिक ट्रिक दिखाने जा रही हूं आप कोई भी एक नंबर सोचें गैस एनी नंबर और मैं तुरंत आपको बता दूंगी कि आपने कौन सा नंबर सोचा है आल टेल यू इमेडियेटली विच नंबर यू अब गैस अगर आपको ये कंसेप पसंद आया है ये समझ में आया है और आपको ये वीडियो पसंद आया है देन हिट लाइक बटन subscribe my channel for more updates and yes press the bell icon for getting the notifications okay guess a two digit number कोई एक दो डिजित का नंबर सोच है ma'am I guess I guess ma'am I guess a girl shouted and she had guessed a number 62 now she knows it but I don't know it that what she has thought of right उसने बताया कि मैं मैंने मेरा number सोच लिया आप मेरे साथ खेलो ये गेम मैंने बोला ठीक है अभी उसने 62 number सोच था गौर कीजिएगा आपको याद रखना है कि उसने क्या सोच था मुझे परस्नली नहीं पता है कि उसने क्या सोच था बट उसने मुझे बताया कि मैडम मैंने एक number सोच लिया मैंने बोला ठीक है फिर बताया मैंने tell me its unit digit मैंने बोला कि उसका जो last digit है वो तुम मुझे बताओ वो लड़की बोली कि unit digit 2 है उसने याद किया कि उसने कौन सा number सोचा था उसने सोचा था 62 तो 62 का unit digit मतलब कि last digit 2 होता है उसने मुझे बता दिया मैंने एक number सोच लिया है और उसका last digit 2 है मैंने बोला ठीक है नाव जो है आपका number है उसके digits को reverse कीजिए reverse the digits of the number मतलब की अगर आपने 43 number सोचा है यह आपने आपका सोचा हुआ number है तो उसके digits अगर आप reverse करते हो तो वो number 34 बन जाता है और वो reverse करके मैंने पूछा नहीं कि आप मुझे reverse करके बताओ कि number क्या है no not like that मैंने सिर्फ reverse करने को बोला और की बोल रही है मैडम I reverse the digits उसने याद कि उसने सोचा था number 62 उसने सोचा था number 62 उसने reverse कर लिया उस number को तो वो बन गया 26 और उसने बताया कि मैडम मैंने reverse कर लिया उसने यह नहीं बताया कि उसका number अभी क्या है सिर्फ इतना बताया कि माडम मैंने वो number के digits को reverse कर लिया मैंने बोला add both the numbers and tell me the sum मतलब मैंने बताया कि जैसे कि मैंने आपको एक example दिया है कि अगर मैं सोच रहे हूं 43 तो उसको reverse करके 34 बनेगा उन दोनों को मैं add करूंगी तो मुझे 77 मिलेगा तो यह जो 77 आ रहा है यह outcome आपको मुझे बताना है मतलब कि सोचा हुआ number plus reverse digit वाला number करके जो मिलता है वो sum आप मुझे बताओ ऐसा मैंने उस लड़की को बोला उस लड़की ने याद किया कि 62 उसने सोचा था उसके बाद उसको reverse करके 26 add किया तो मिला 88 और उसने मुझे बताया कि sum 88 है next moment पे मैंने बोला कि आपने जो नंबर सोचा वो 62 है she said wow that's true how did you do it उसने बोला आपने इतना जल्दी कैसे बता दिया कि मैंने 62 सोचा था कैसे किया आपने और इसके साथ साथ पूरे class में excitement की लहर दौट गई everybody was so excited सब excited हो थे बर उसके साथ साथ सबके पास एक ही question था कि हमें बड़ा मज़ा आया बट किया कैसे और मेरे पास उनको देने के लिए एक ही जवाब था कि it is nothing but a math magic trick यह कोई ऐसे जादू नहीं था बट यह math का ट्रिक था जो हम अभी थोड़े एक या दो मिनिट में समझ लेंगे मैं आपको भी समझा दूंगे और आप भी यह चीज कर पाऊगे याद रखे वेन और टू डिजिट नंबर इस अड़े दे दे नंबर गॉट आफ्टर रिवर्सिंग दे डिजिट्स अफ दे शेम नंबर यहाँ पर ध्यान से देखो वेन और टू डिजिट नंबर इस एड़े एक दो डिजिट का नंबर जब एड किया जाता है किस में तो दे नंबर गॉट आफ्टर रिवर्सिंग दे डिजिट्स अफ दे शेम नंबर मतलब कि मैंने फिर से वाई एग्जाम्पल ले रही हूँ जो मैंने दिया था कि अगर नंबर 43 है तो एक नंबर हुआ वेन टू डिजिट नंबर ये एक टू डिजिट नंबर है इस एड़े टू दे नंबर एक नंबर जो है जो हमने एज्यूम किया है वो वाले नंबर के डिजिट्स को रिवर्स करके लिया जाता है जब ये दो नंबर हम एक दूसरे के अंदर अड़ करते हैं तो सम जो होता है यहाँ पर इस केस में 77 मिल रहा है कोई भी केस ले लो उसके अंदर वो हमेशा 11 के मल्टिपल 11 के गुणांक में होगा जैसे के आप यहाँ देखो कोई एक नंबर लिया हमने 31 उसे उल्टा किया 13 उसको अड़ किया तो 44 so 4 into 11 44 होता है तो 44 11 के मल्टिपल में है कोई दूसरा नंबर लिया 65 उसके अंदर उसको उल्टा करके 56 अड़ किया तो 121 मिला और वो भी 11 के मल्टिपल में same 54 के अंदर 45 एड़ किया तो 99 और वो भी 11 के multiple में है तो मतलब कोई भी दो digit के number को reverse digit करके उसको original number में जब एड़ किया जाता है तो जो sum मिलता है वो 11 के multiple में मिलता है I hope this is clear आगे बढ़ता है कोई number है x y अगर हम ध्यान से देखें तो यह जो x है वो 10s place पे हैं मतलब place value of x हो जाएगा 10x जो यहाँ नीचे लिखा हुआ है और y units place पे हैं वो y ही रहेगा अभी मैं इसको reverse कर लूँ अगर जैसे कि मैंने बोला था one second वागी example ले रहे हूँ कि 43 को यहाँ पे मैं 4 into 10 plus 3 के format में लिख सकती हूँ अगर मैं reverse digit कर लूँ मतलब 43 की जगा मैं 34 लिखती हूँ तो 10 into 3 plus 4 लिखना पड़ेगा मतलब की x और y के places change हो जाते हैं इसे reversing the digits बोलते हैं now addition of these two numbers मतलब की 10x plus y वाला format मैं extra ink पहले हटा देती हूँ ताकि आप समझ पाओ ध्यान से 10x plus y original number and reversed number 10y plus x दोनों मैंने यहाँ पे add किया है तो अब ध्यान से देखे 10x plus x मुझे 11x मिलेगा plus y plus 10y मुझे 11y मिलेगा and I am taking 11 out as common factor so 11x plus y मुझे answer मिलेगा तो जब भी कोई दो digit के numbers को मैं reverse करके add कर देती हूँ तो हमेशा मुझे 11 into the bracket दोनों digits का sum मिलता है I hope this is clear to you यह आपको समझ में आ गया है अभी आगे देखते हैं उस लड़की ने सोचा था 62 यह उसका सोचा हुआ number था 62 now 62 में unit digit जिसे हम y बोलते हैं वो 2 है है ना बिकास यह है 10 into 6 plus 2 तो यह जो 6 है यह मेरा 10th digit है और unit digit 2 है तो मैंने 2 को y बोल दिया पिकास 10x plus y के form में मेरा original number है after adding the reversed number into the original number मतलब कि original number उसमें जो भी लिया था उसको reverse करके जब उसको reverse number add किया तो 88 हुआ मतलब क्योंकि मैं यहाँ पर आपको समझा रही है तो मैं कर सकती हूँ 62 उसका reverse number हो गया 28 और दोनों को add किया मिला ना मुझे 88 इस हिसाब से मुझे 88 मिल रहा है जैसे ही मैंने सिर्फ दो questions पूछे कि unit digit क्या है तो 2 पता चला और फिर मैंने दूसरा question पूछा कि reverse digit करके original number में add करने के बाद क्या number मिलता है तो उन्होंने बताया 88 तो इससे मुझे पता चल गया कि यह जो 88 है वो 11 x plus y के form में है क्योंकि मैंने अभी 2 second पहले ही यह समझाया इस slide के पहले ही मैंने आपको समझाया तो 11 x plus y 88 है 11 से मैंने 88 को काटा तो 8 मिला that means x plus y 8 हो गया जिसके अंदर y 2 है जो मुझे originally पता ही है y 2 है जो मुझे पता है तो that means अगर y 2 हुआ तो x is equals to 8 minus 2 करके x मुझे 6 मिलेगा और क्योंकि मेरा number x y form में था और y 2 है और x plus y 8 है और x मुझे 6 मिल चुका है तो मेरा number 62 होगा अभी यह question आप subscribe कीजिए और इसका जो भी answer आता है आप comment section में जरूर लिखें the two digit number एक दो digit का number है whose unit digit is 3 जिसका last digit 3 है उसको हमने reverse digit वाले number के अंदर add किया मतलब sum of the number and the number got after reversing the digits यह करने के बाद जो sum मिलता है वो 55 है that means sum of the number of the sum of the number and the number got after reversing the digits is 55 then find the number तो यह number पता कीजिए मुझे बताईए कि यह number कौन सा है मैं फिर से question समझा रही हूँ कि एक दो digit का number है जिसका last digit 3 है वो number के अंदर वही number के digits reverse करके जो number मिलता है वो add किया जाता है तो यह addition 55 मिल रहा है तो वो original number कौन सा होगा वो आपको हमें बताना है write your comments, write your answers in the comment section and don't forget to hit the like button if you like this video अगर आपको मेरे सिखाय गए concepts पसंद आ रहे हैं उसके द्वारा आपका समझ डेवलप हो रहा है तो आप मेरे YouTube चैनल परीदी त्रिवेदी परीख पर जाके उसे subscribe कर सकते हैं और उसके साथ साथ आप बेल आइकन को भी प्रेस कर सकते हैं जिसकी वज़े से जब भी कोई नया वीडियो अपलोड होता है तो उसका नोटिफिकेशन तुरंट आपको सब्सक्राइब माई चैनल परीदी परीदी त्रिवेदी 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 और उसके सब्सक्राइब